पाकिस्तान में ख़ास तौर पे कराची में तेज़ी से फैलने वाली एक बीमारी Chashm-e-Ashob या कंजंक्टिव पिंक आई जिसको कहते हैं। आजकल हॉस्पिटल्स में ख़ास तौर पे आँखों के अस्पताल में ज़्यादातर जो मरीज़ों की तादाद है वो कंजंक्टिव आई या Chashm-e-Ashob की बीमारी के मरीज़ बहुत ज़्यादा जो है वो लाए जा रहे हैं। डॉक्टर्स का कहना है कि ये एक एपिडेमिक सूरत हाल बनती जा रही है। इनमें बच्चों की तादाद कदरे ज़्यादा है और आम तौर पे Chashm-e-Ashob की बीमारी बच्चों से ही शुरू होती है और फिर आहिस्ता आहिस्ता फिर सभी को लपेट में ले लेती है। ये बस वायरस से भी होता है, बैक्टीरिया से भी होता है, फंगस से भी होता है। इसे आम तौर पे आँखों का फ्लू भी कहा जाता है। इससे होता क्या है कि आँखों से पानी आने लगता है और बाज़ दफ़ा चिपड़ आँखों में आने लगते हैं और बाज़ दफ़ा पीप भी आने लगती है, ख़ारिश होने लगती है। ऐसी सूरत हाल में आपको आँखों को साफ़ रखना है, बार बार हाथ नहीं लगाना, बार बार हाथों को धोना है, हाथों को मुसलसल साफ़ रखना है और कोई लुब्रिकेटिंग आई ड्रॉप्स जिसे फुल ड्रॉप्स भी कहा जाता है वो आपने आँखों में डालना है। अपनी आँखों को ठंडे पानी से धोना है, ठंडे पानी के कपड़ों को कपड़े को भिगो कर आपने आँखों पे रखना है। इससे आपकी आँखों में जलन है और ख़ारिश है उससे कदरे आपको अफाका होगा। ख़ास तौर पे तौलिया, टिश्यू, साबुन वगैरह का इस्तेमाल अलग कर लें। जिस मरीज़ को या जिसकी आंखें Chashm-e-Ashob में आई हुई हैं या आंखें सुर्ख हैं, उसको तकलीफ़ है, तो उसे चाहिए कि ये तमाम चीज़ें अपनी अलग कर ले ताकि ये बीमारी मज़ीद ना फैले। ये चंद एहतियातें हैं, आप कर लें तो इंशाअल्लाह इस मर्ज़ से जल्द छुटकारा हासिल हो जाएगा।